हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं तमजीद आलम और स्वागत है आप सभी का TS Education Center में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे सामान्य विज्ञान से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर जो आपके आने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला प्रश्न है, आवेश की मात्रा का मात्रक क्या है? दोस्तों, आप अपना जवाब कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। इसका सही जवाब है एम्पियर प्रति सेकेंड aavesh ka matrak है। अगला प्रश्न है, डायनामाइट में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? इसका सही जवाब है डायनामाइट में मुख्य रूप से नाइट्रोग्लिसरीन पाया जाता है। अगला प्रश्न है, शरीर में एनीमिया रोग किसकी कमी से उत्पन्न होता है? इसका सही जवाब है आयरन की कमी से शरीर में एनीमिया रोग होता है। अगला प्रश्न है, नींबू में पाया जाने वाला अम्ल कौन सा है? इसका सही जवाब है साइट्रिक अम्ल नींबू में पाया जाने वाला अम्ल है। अगला प्रश्न है, वायुमंडलीय हवा का सर्वाधिक घटक क्या है? इसका सही जवाब है वायुमंडलीय हवा का सर्वाधिक घटक नाइट्रोजन है। अगला प्रश्न है, गैसोहाल किससे बनता है? इसका सही जवाब है पेट्रोल तथा इथेनॉल के मिश्रण से गैसोहाल बनता है। अगला प्रश्न है, andhapan किस विटामिन की कमी से होता है? इसका सही जवाब है विटामिन ए की कमी से andhapan होता है। अगला प्रश्न है, carbon के दो मुख्य अपरूप कौन से हैं? इसका सही जवाब है carbon के दो मुख्य अपरूप हीरा एवं ग्रेफाइट है। अगला प्रश्न है, शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? इसका सही जवाब है फीमर, जो जांघ की हड्डी है, यह शरीर की सबसे बड़ी हड्डी है। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में कुल हड्डियों की संख्या कितनी है? इसका सही जवाब है मानव शरीर में कुल हड्डियों की संख्या 206 है। अगला प्रश्न है, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है?
इसका सही जवाब है दूरी का मात्रक है प्रकाश वर्ष। अगला प्रश्न है, positron ki khoj kisne ki थी? इसका सही जवाब है positron ki khoj एंडरसन ने किया था। अगला प्रश्न है, पानी का अधिकतम घनत्व कब होता है? इसका सही जवाब है चार डिग्री सेल्सियस पर पानी का अधिकतम घनत्व होता है। अगला प्रश्न है, सूर्य की परावैगनी किरणों से पृथ्वी की रक्षा कौन करता है? इसका सही जवाब है ओजोन परत सूर्य की परावैगनी किरणों से पृथ्वी की रक्षा करती है। अगला प्रश्न है, डायनेमो का आर्मेचर किससे बना होता है? इसका सही जवाब है इस्पात से डायनेमो का आर्मेचर बना होता है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी पर एक व्यक्ति का वजन 600 न्यूटन है तो उसका वजन चांद पर कितना होगा? इसका सही जवाब है उसका वजन चांद पर 100 न्यूटन होगा। अगला प्रश्न है, सोना का आपेक्षिक घनत्व कितना होता है? इसका सही जवाब है उन्नीस दशमलव तीन जीरो सोना का आपेक्षिक घनत्व होता है। अगला प्रश्न है, ठोस कोण की इकाई क्या है? इसका सही जवाब है स्टेरेडियन ठोस कोण की इकाई होती है। अगला प्रश्न है, गणना में सहायक गणितीय साधन के रूप में लघुगणक की संकल्पना किसने की? इसका सही जवाब है जॉन नेपियर ने। अगला प्रश्न है, रेडियोधर्मिता की खोज किसने की? इसका सही जवाब है हेनरी बेकरल ने। अगला प्रश्न है, मूलांकुर से विकसित होने वाले जड़ें क्या कहलाती हैं? इसका सही जवाब है मूसला जड़ें। अगला प्रश्न है, प्रोटीन जो कि कोशिका के भीतर उपयोग की जाती है, यह किसके द्वारा संश्लेषित होती है? इसका सही जवाब है मुक्त राइबोसोम द्वारा। अगला प्रश्न है, किस वर्ग के पौधों में बीज बनते हैं लेकिन बीज नग्न रूप में पौधे पर ही लगे होते हैं? इसका सही जवाब है जिम्नोस्पर्म वर्ग के पौधों में बीज बनते हैं लेकिन बीज नग्न रूप में पौधे पर ही लगे होते हैं। अगला प्रश्न है, सबसे अधिक क्रोमोसोम किसमें पाया जाता है?
इसका सही जवाब है टेरिडोफाइटस में सबसे अधिक क्रोमोसोम पाया जाता है। अगला प्रश्न है, किसे जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है? इसका सही जवाब है एजोला को जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, एजोला क्या है? इसका सही जवाब है एजोला एक जलीय फार्म है। अगला प्रश्न है, बीजों की प्रकृति किस में उत्पन्न हुई है? इसका सही जवाब है टेरिडोफाइटस में बीजों की प्रकृति उत्पन्न हुई है। अगला प्रश्न है, मिर्गी नामक रोग की औषधि किस लाइकेन से प्राप्त की जाती है? इसका सही जवाब है मिर्गी नामक रोग की औषधि परमेलिया लाइकेन से प्राप्त की जाती है। अगला प्रश्न है, जापान में लोग किस लाइकेन को सब्जी के रूप में भी खाते हैं? इसका सही जवाब है इंडोकार्पन को जापान में लोग सब्जी के रूप में भी खाते हैं। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा।